इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दे क्योंकि इन में से कुछ इस दवा को प्रभ इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा से चक्कर और नींदा सकती है. इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइब या ऐसा कोई काम ना करें जिसके लिए मानसिक फोकस की जर आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. रेलेन टेबलेट के फायदे, खांसी का इलाज, खांसी हवा का एक अचानक और बलपूर्वक होने वाला निशकासन है जो गले में तथा वायुमार्ग में म्यूकस या किसी अन्य बहयपदार्थ को साफ करने में मदद करता है. अगर किसी रोग या अलजी के कारण ऐसा अक लक्षनों, जैसे आँखों से पानी आना, छीक आना, नाग बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी देनिक गतिविदियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी. यह दबा सुरक्षित और प्रभावी है. आमतोर पर कुछ मिंटों के बीतर काम करना शुरू करता है और इसका प्रभाव कई गंटों तक रहता है. इसे डॉक्टर द्वारा पर परची में लिखे गए गए अनुसार लें. जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता, तब तक इसका इस्तिमाल बंद ना करें. यह दबा लेने से आप लक्षनों की चिंता किये बिन बेफिक्र होकर अपनी जिंदगी जी सकते हैं. रेलेंट टेबलेट के साइड एफेक्ट. इस दबा से होने वाले अधिकांच साइड एफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दबा का सेवन करने से साइड एफेक्ट अपन और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें. इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं. रेलेंट टेबलेट को खाने के साथ या भूके पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तैस समय पर लिया जाए. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.